Hi, RPSC school lecturer biology का जो सेकंड लेवल का सिलेबस है जिसमें आपको graduation level की चीज़ें पढ़नी है, ये जो वीडियो है हम उसका एक डेमो वीडियो बना रहे हैं नोट्स का, क्योंकि नोट्स के टाइटल से ही आप लोगों ने इस वीडियो को खोला है। आगे बढ़ने से पहले कुछ छोटी-छोटी सी बातें लेकिन मैं आपको हमारे बारे में बता दूं। हम लोग iGuruji एप्लीकेशन है, जैसा कि आप लोगों ने iGuruji एप्लीकेशन डाउनलोड भी कर लिया होगा, अभी तक एंड्रॉयड ऐप है, गूगल प्ले स्टोर में बड़े आराम से उपलब्ध है। आ, हमारा जो एप्लीकेशन है वो सिर्फ एप्लीकेशन मोबाइल पर ही नहीं, लैपटॉप के ऊपर भी हम लोगों का ऑप्शन होता है। जब आप, जब कभी भी आप कोर्स खरीदते हैं हमारे वीडियो कोर्स वगैरह, तो वीडियोस को लैपटॉप पर चलाने के लिए एक अलग एप्लीकेशन चलती है, अलग वेबसाइट है उसकी, उसके थ्रू ये काम करता है। जो ये मटेरियल बनाया गया है वो मेनली तो हम लोगों जो हमारा ऑफलाइन क्लासरूम या हमारा जो वीडियो कोर्स है उन बच्चों के लिए बनाया गया है, क्योंकि वीडियो के साथ साथ उनको वीडियो या ऑफलाइन क्लास के साथ साथ उनको पढ़ने के मटेरियल की भी आवश्यकता होती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं, हम किसी भी प्रकार का कोर्स ज्वाइन ना करें, हमें सीधे के सीधे मटेरियल मिल जाए, तो ये सुविधा उन सभी बच्चों के लिए भी है। कुछ ऑफर्स हम लोगों ने इसमें अभी बनाए हैं, वो अब ऑफर्स के लिए आप हमारे लाइव सेशंस देखते रहिए। अभी से लेके अगले कुछ दिनों तक हमारे लाइव सेशंस भी वेबसाइट के ऊपर आते रहेंगे, यूट्यूब के ऊपर भी और हमारी अपनी वेबसाइट aadharinstitute.com के ऊपर भी और iGuruji एप्लीकेशन में भी, तीनों जगहों पर हमारे लाइव सेशन आते हैं, उनको आप देखते रहें। आ, मेरा व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर दे रखा है, जो ऑफर्स वगैरह की जानकारी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल जो iGuruji biology है उसके अंदर मिलते रहेंगे। तो iGuruji biology Telegram group आप ज्वाइन करके रखें, मुझे आप व्हाट्सएप कर दीजिए अगर आपको कोई भी विशेष जानकारी चाहिए। व्हाट्सएप करें, कोशिश ये कीजिए कि कॉल करने में कई बार हम लोग पिक नहीं कर पाते या आप और टाइम पे कॉल करते हैं तो ठीक नहीं होता है। चलिए थोड़ा सा हम कोर्स के बारे में बात कर रहे हैं। हाँ, पहली जो लाइन है salient feature and classification of the non chordate chordate up to order level, थोड़ा ध्यान देंगे, अप टू ऑर्डर लेवल। दूसरा है सिमेट्री, सीलोम, मेटामराइजेशन, ऑर्थोपोडाइजेशन। और तीसरा लेवल है इसमें आपके चार प्लांट फैमिलीज हैं, रेनुकुलेसी, एपीएसी, एस्ट्रेसी एंड पोएसी। जो सिलेबस बना है उसमें हमने थोड़ा सा ऑर्डर चेंज किया है क्योंकि नीचे वाली चीज ऊपर की, सिमेट्री, सीलोम, मेटामराइजेशन, ऑर्थोपोडाइजेशन, इसमें जंतुओं का वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है। उसके अलावा सीलोम के बारे में, सेगमेंटेशन के बारे में जो कि आपके मेटामराइजेशन होता है, इसमें विदलन के प्रकार आ जाते हैं। आ, सीलोम के बारे में यहाँ पर बात की गई है। ऑर्थोपोडाइजेशन पूरा का पूरा यहाँ एक्सप्लेन किया गया है, ये कुछ ऑर्थोपोडाइजेशन है। उसके बाद salient feature and classification of non chordate up to order level with example, ये लाइन लिखी है और ऐसी एक लाइन हम लोगों ने विद एग्जाम्पल कॉर्डेट्स के लिए भी लिखी है। तो हर चीज को जैसे यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन लिया गया है वो कुछ ऐसा है, ये सब क्लासेस लेवल पे, और जिसे आप कह सकते हैं बीच बीच में हमने एक कंपैरेटिव जो पुराने तरह का क्लासिफिकेशन है उसको भी लिया है, काफ़ी सारी टेबल्स वगैरह इसमें ली हैं जिसमें कि मेनली एग्जांपल्स पर फोकस किया है, क्योंकि आरपीएससी में ठीक है ऑर्डर लेवल पर उन्होंने बोला है, पर जो क्वेश्चन आने वाला है वो असल में एग्जाम्पल्स पर आने वाले हैं, उनके कॉमन नेम पर आने वाले हैं, और इस तरह की टेबल्स को बीच में लिया गया है पूरा का पूरा।
इसको आप पूरा देख लें। यहाँ गण वगैरह सारे जो हमारे आते हैं और कंपेरेटिव जो टेबल्स है उसमें मेनली हमने क्लासेस पर ही रखा है, क्योंकि गण लेवल पे अगर अपन कंपेयर करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। प्लेटी हेलमिन्थीज यहाँ से नीचे तक आ जाए और ये पूरा आर्थ्रोपोडा, ये क्लासिफिकेशन, देन यहाँ तक आते आते ये यहाँ हमने शुरू किया है जैसे कॉर्डेटा का क्लासिफिकेशन अगेन ऑर्डर लेवल पे, कॉर्डेटा क्लासिफिकेशन, क्रेनिएटा का क्लास क्रेनिएटा का क्लासिफिकेशन नीचे आ गए आपके। ये भी सारी चीज़ें ऑर्डर लेवल पे चल रही, बीच बीच में ये जैसे अगर मैं कहूँ रेप्टीलिया का क्लासिफिकेशन, क्या क्या इनके लक्षण हैं, क्या क्या इनकी स्कल के स्ट्रक्चर्स हैं। आ, पूरा हिंदी मीडियम के हिसाब से बनाया गया है, मैं आपको क्लियर कर दूं, शुद्ध हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम का हम सब तभी बनाएंगे जब प्रॉपर इंक्वायरी होगी। तो अगर आपको इस वक्त जो वीडियो देख रहे हैं, अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो हमारे Telegram group में आप जुड़ जाइए, जो जो इस वक्त यहाँ स्क्रीन के ऊपर चल रहा है Telegram group iGuruji biology। तो अगर जैसे हमको हम भविष्य में अगले एक, एक या दो महीने में अगर हम इंग्लिश मीडियम का भी स्टडी मटेरियल लॉन्च करने वाले होंगे तो वो आपको बता देंगे। ये उसका क्लासिफिकेशन पूरा कॉर्डेट यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, थीरिया मेटाथीरिया। उसके बाद प्लांट्स की जो फैमिलीज है, floral variation of the Ranunculaceae, Apiaceae, Asteraceae, ये इस वक्त यूनिट नंबर वन चल रहा है पूरी तरह से। और ये इनका पूरा क्लासिफिकेशन है। पूरे क्लासिफिकेशन का अगर ये लगभग 144 पेज है यूनिट नंबर वन के। मैं थोड़ा सा बता दूं कि डिटेल नोट्स होते हैं क्योंकि अभी हमारे पास पढ़ने का बहुत सारा समय है। अगली बात करते हैं यूनिट नंबर यूनिट नंबर टू कहती है कि economic importance of protozoa, helminth, mollusca and insect, basically economic zoology. शब्दों का ध्यान रखेंगे। जो ही आपसे प्रोटोजोआ हेलमिंथ कहा जाएगा तो मेनली बीमारियों वगैरह के बारे में आपको कहना है कि इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ प्रोटोजोआ आपकी हो गई। इसमें जितने भी तरह के बीमारियां हैं मेन मेन वो सारी की सारी हमने इसमें ऐड की स्टडी मटेरियल में। स्टडी मटेरियल का वैसे एक फ़ायदा बता दूं कि ये बहुत सारी चीज़ों को एक जगह कंपाइल करके आपको 20 या 25 तरह की किताबें नहीं पढ़ रही, हमारी सिर्फ 8 तरह की किताबें पढ़नी, क्योंकि वो उन 20, 25, 30 तरह की किताबों से बनाया गया है पूरा का पूरा। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ इंसेक्ट्स, क्योंकि हमने इसको ऑर्डर में लिया है, अपने अपने एक ऑर्डर में लिया है। ये आपके हेलमिंथ हो गए सारे के सारे, आ, इनका आर्थिक महत्व। Economic importance of insects, insects में एपीकल्चर और लाख कल्चर दो चीज़ों को मेनली लिया है हमने, और कुछ जो बीमारी करने वाले इंसेक्ट्स उनको ऐड करवा दिया, कुछ जानवरों में बीमारी करने वाले सेरिकल्चर को भी इसमें इंक्लूड कर लिया क्योंकि इंसेक्ट में आ रहा है सेरिकल्चर को, सारी बीमारी करने वाले कीड़ों को ले लिया। और यहाँ पर मोलस्का में मेनली हमने लिया है पर्ल कल्चर, क्योंकि मोलस्का का यही एक मेजर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस वाला मामला है, ठीक है। उसके बाद आई इकोनॉमिक बॉटनी। इकोनॉमिक बॉटनी के सिलेबस को अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर हैं आपके wheat, rice, cotton, jute, groundnut, mustard, coriander, fenugreek, cumin, Commiphora, Withania और टी एंड कॉफी, यही चीजें हैं आपकी। वीट एंड राइस से लिया हमने मामला, ये वीट का पूरा डिस्क्रिप्शन, उसके बाद चावल का पूरा डिस्क्रिप्शन, ग्राउंडनट एंड मस्टर्ड, सरसों तोरिया बेसिकली, उसके बाद कोरिएंडर, फेनुग्रीक एंड क्यूमिन, ये सभी कुछ कॉटन या कॉटन के साथ आपका जूट, जूट, गुग्गल यानी कि कैमिफोरा, बेवरेजेस में टी एंड कॉफ़ी, ये सारी की सारी चीज़ें हमारी हो जाती है। कुछ एडिशनल चीज़ें इसमें हमने नीचे ऐड की हैं जो कि हो सकता है आपके काम की हो, जैसे कि मेन मेन जो है मेडिसिनल प्लांट्स उनका तुलनात्मक वर्गीकरण। ये एक्चुअली इसलिए होता है कई बार कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आपको आना चाहिए, और आप जो हमसे स्टडी मटेरियल ले रहे हैं वो सिर्फ ओनली आरपीएससी में इस्तेमाल हो ऐसा ऐसा हमने रखा नहीं हो, वो सभी जगह इस्तेमाल हो जाए। दो चार और एग्जाम अगर आप देने में इच्छुक हो जो कि पीजीटी बायोलॉजी में हो तो वो उसमें भी काम आ जाएगा। काफ़ी कुछ हमने चीज़ें आउट ऑफ कोर्स भी इसमें ऐड की हैं कि अगर आप हमसे कोई चीज़ ले रहे हैं तो वो एक फ़ायदे का सौदा हो, उसमें आपको ये नहीं हो कि आपने जो लिया है सिर्फ वही मिल रहा है। जैसे मानव उपयोगी पादप अंग, कौन से वाली चीज़ का क्या क्या इस्तेमाल होता है, फल किसके खाते हो आप, फूल कौन से वाले यूज़ करते हो, इस तरह की टेबल्स को भी हमने यहाँ पर ऐड किया है ओवरऑल। सो ये कुछ यूनिट नंबर टू का स्टडी मटेरियल है जो कि लगभग 80 पेजेस का है कुल मिलाकर। अगर ये यहाँ से इकोनॉमिक देखा जाए, इकोनॉमिक जूलॉजी से लेकर और इकोनॉमिक बॉटनी। अगली यूनिट है आपकी biology, biotechnology and its application. बड़ा अजीबोगरीब यूनिट है मेरे लिए मेरे लिए ये, क्योंकि इसमें definition, scope and application, recombinant DNA technology, ये अथाह चीज़ होती है। तो इसका हमने कुछ तोड़ निकाला है, transgenic animal and plants application in the health and agriculture and plant tissue culture. यहाँ वैसे प्लांट टिश्यू कल्चर डिफाइन नहीं किया है इन्होंने, सिर्फ एनिम टिश्यू कल्चर लिखा है, तो ये एनिमल भी हो सकता है, प्लांट भी हो सकता है। तो definition, scope and application of biotechnology में ये एक तो हिस्ट्री पूरी की पूरी बायोटेक्नोलॉजी की, कब किसने क्या किया था, इसमें ग्रीन बायोटेक्नोलॉजी, रेड बायोटेक्नोलॉजी के सारे कंसेप्ट्स का क्या क्या मेन मेन टेक्निक्स आपकी बायोटेक्नोलॉजी की इस्तेमाल होती है, ठीक है। आ, इसमें डेफिनेशन एंड स्कोप में हमने इन सबको लिया है, क्या क्या मेजर मेजर चीज़ें हो गई। उसके बाद बायोटेक्नोलॉजी इन इंडिया, ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज के ज़माने का। उसके बाद एक टॉपिक ऐड किया है जो कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी को लगभग पूरा कवर करने की कोशिश करूंगा। उससे मैं उसमें मैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड टर्म्स जो भी हो सकती है जिन पर आरपीएससी संभवतया प्रश्न बनाती है, उन सबको मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया। लगभग 40-50 टर्म्स हैं, ठीक है। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ी सी जानकारी देने का प्रयास किया है। फिर आए ट्रांसजेनिक एनिमल्स एंड प्लांट्स, इसमें दोनों तरह की ट्रांसजेनिक टेक्नोलॉजी जो कि आपके प्लांट्स में और एनिमल्स में इस्तेमाल होती है और उनके मेन मेन एग्जांपल्स, ठीक है। आ, जैसे बीटी कॉटन वगैरह को हमने इसमें इंक्लूड किया है पूरा का पूरा, बीटी आर आर क्रॉप, आपके अलग अलग तरह के resistant like flavour saver tomato, इसका डिटेल, अपना जो गोल्डन राइस है उसके बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें। इसी प्रकार से एनिमल बायोटेक्नोलॉजी में जो एनिमल बायोटेक के आधार पर क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं, क्या क्या एप्लीकेशंस इस्तेमाल की जाती हैं आज के ज़माने में, कैंसर में क्या क्या है वो सब कुछ। उसके बाद प्लांट टिश्यू कल्चर को हमने फुल डिटेल इसमें डाली है जो कि एक बीएससी लेवल की डिटेल्स हो सकती हैं, इसको बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे नहीं रखा है। बेसिक एलिमेंट्री बातें जो डेफिनेशन बेस्ड हो सकती है उन सबको हमने हिंदी मीडियम में इंक्लूड किया है।
सो ये हो गई आपकी यूनिट नंबर थर्ड, जो कि लगभग अगेन 88 पेजेस की है। ये आपका यूनिट नंबर थर्ड का कंटेंट है, यूनिट नंबर थर्ड, ये कुछ यहाँ से लेके यहाँ तक 88 पेज। फिर अगला आता है एनवायरमेंटल BIOLOGY। एनवायरमेंटल BIOLOGY में plant and animal succession, biogeochemical cycle, environmental pollution, ये तीन मेजर। इसमें हमने इकोलॉजिकल सक्सेशन शुरू किया। बेसिक इनके इसमें हिस्ट्री वाले जो बड़े क्वेश्चन आते हैं, कौन सी परिभाषा किसने थी, किसने क्या बताया था, ये मैंने इकोलॉजी में हर जगह पर फॉलो किया है। आ, पूरे इकोलॉजिकल सक्सेशन की पूरी स्टोरी। उसके बाद आ, आ, पीछे तक आ जाएं तो सभी तरह के जो हाइड्रोसेरे, सेमोसेरे, जीरो सेरे, लिथोसेरे के बारे में डिटेल, हेलोसेरे तक का। देन बायोजियोकेमिकल साइकिल यहाँ पर लिए गए हैं पूरे। उसके बाद आ जाएं आप एनवायरमेंटल पोल्यूशन, जितनी अच्छी किताबें थी उनका हमने प्रॉपर ट्रांसलेशन करने का प्रयास किया है इसके अंदर एनवायरमेंटल पोल्यूशन वाली यूनिट को बनाने के लिए, और जितना भी लेटेस्ट डेटा हो सकता था उसको ऐड करने का प्रयास किया है सारा का सारा। आ, कुल मिलाकर ये थोड़ी सी छोटी यूनिट है, लगभग 32 पेज की, आ, क्योंकि मेन जो इकोलॉजी है वो आपकी दो जगह पर है, एक तो ट्वेल्थ लेवल पे और एक आपके post graduation level पे। फिर ये अगली यूनिट सबसे बड़ी यूनिट है मेरे हिसाब से, जिसमें कि स्ट्रक्चरल और external internal reproduction the life cycle of the following amoeba, Obelia, Taenia, Ascaris, Pheretima, Periplaneta, Rana, Rana tigrina यानी कि फ्रॉग और रैबिट। इसको जरा यहाँ से लेंगे। अमीबा, अमीबा से हमने शुरू किया। अमीबा का पूरा डिस्क्रिप्शन है इस मटेरियल के अंदर, जितनी भी इसकी हिस्टोरिकल चीज़ें हैं, और हिस्टोरिकल चीज़ें मैं बोलता हूँ क्योंकि आपकी आरपीएससी में एक बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन आने वाले हैं आपके, बहुत डिटेल में कोई ट्रिकी क्वेश्चन इसके ऊपर नहीं बनते हैं। यहाँ पर इट इज ओबेलिया जेनिकुलेटा। ओबेलिया के बाद आप आ जाइए इधर, इसका टीनिया सोलियम, सुअर मांस फीताकृमि। टीनिया के बाद हमने लिया इसको एनेलिडा, सॉरी एस्केरिस। एस्केरिस के बाद हम लोग लेते हैं इसमें प्रॉपर सभी तरह के जितनी हम संभावित तौर पे अच्छे इमेजेस हम उठा सकते थे सब जगहों से वो लिए हमने। फेरेटिमा पोस्तुमा, फेरेटिमा पोस्तुमा के बाद आप आइए पेरीप्लेनेटा। इसका प्रॉपर डिस्क्रिप्शन है, जितना हम काट सकते थे चीज़ों को काटने की कोशिश की, पर फिर भी चूंकि आपके पास अभी समय है और चीज़ों को आपको एक ही जगह पर कंपाइल्ड वे में चाहिए रिवीजन करने के लिए, हमने इसको उस तरीके से बनाया है कि कोई चीज़ छूट ना जाए। महत्वपूर्ण चीज़ वो है कि कोई चीज़ छूटनी नहीं चाहिए। पेरीप्लेनेटा का ये पूरा का पूरा description, that is your cockroach. Cockroach के बाद आप आ जाइए इधर पीछे, यहाँ पर जैसे कि हम बात कर रहे थे कि रैबिट और फ्रॉग की डिटेल्स, रैबिट और फ्रॉग की डिटेल्स, ये पूरे के पूरे डिटेल्स से कंपेरेटिव इनका जितना भी हो सकता है हर चीज़ में हमने इसको कंपेरेटिव लेवल पे लिया है। कुल मिलाकर ये लगभग एक सौ अट्ठावन पेजेस की यूनिट है, डेढ़ सौ मान लीजिए मोटे तौर पे, 158 पेजेस अमीबा से लेके यहाँ तक।
अगली यूनिट है आपकी एम्ब्रियोलॉजी। इसमें मेनली एनिमल डेवलपमेंटल biology के टॉपिक्स जो कि अच्छे लेवल के टॉपिक्स हैं उनको इंक्लूड किया है। गैमेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस, ऊजेनेसिस, फर्टिलाइजेशन। वैसे ये जो टॉपिक है गैमेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस, ऊजेनेसिस, इसको हमने एक अलग एंगल से लिया है। थोड़ा सा जो ट्वेल्थ लेवल की रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्टिव biology है उसके टॉपिक्स को भी हमने यहाँ पर इंक्लूड किया है, जिसमें विशेष रूप से हार्मोन्स के इफेक्ट्स वगैरह। वैसे ज़रूरत नहीं थी इसकी, बट हमें लगा कि दो चीज़ों को एक साथ कंबाइंड में बनाया जा सकता है, सिर्फ ये वाला टॉपिक। बाकी की चीज़ें तो प्रॉपर जो डेवलपमेंटल biology की होती है वो, वो है ही है। इसमें एक से बारह पेज तक, अ, स्पर्मेटोजेनेसिस, ऊजेनेसिस आपके तेरह से लेके पच्चीस और लगभग ये एक सौ चालीस पेजेस की पूरी की पूरी यूनिट है। इसमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम वाली चीज़ों को भी यहाँ पर पीछे की तरफ इंक्लूड किया, जो कि रिप्रोडक्टिव फिजियोलॉजी का एक हिस्सा है, क्योंकि आपके जो टॉपिक है यहाँ पर endocrine control of, uh, ovulation, pregnancy, parturition, lactation ये है, तो हमने इसको थोड़ा सा ऐड वहाँ से उठा के कर दिया, इसलिए यहाँ पर नोट भी डाल दिया है कि this is a part of the twelfth level reproduction उसके लेवल पे। बाकी सारे के सारे टॉपिक्स को मैं एक बार शुरू से आपको दिखा दूं। आ, ये आपका स्पर्मेटोजेनेसिस, और कुछ यहाँ से अगर चला जाया जाए ये आपके, अ, ऊजेनेसिस की बात हो जाती है इधर की तरफ, फर्टिलाइजेशन आपका, फर्टिलाइजेशन के बाद, अ, क्लीवेज, क्लीवेज के बाद आप चले जाएं ये आपके क्लीवेज की पूरी क्रियाविधि, क्लीवेज के नियम, बहुत प्यारा क्वेश्चन बनता है, कई बार इस छोटे छोटे सवाल बड़े परेशान कर जाते हैं हमें। क्लीवेज के नियम, उसके बाद ब्लास्टुला प्रॉपर डिजाइन, और ये आपका गैस्ट्रुलेशन के मूवमेंट। आ, ये एक टॉपिक है जिसपे सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है, fate of the germinal layers. ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, बड़े अच्छे इंडक्शन वाली पूरी की पूरी बात, स्पीमैन का जो इंडक्शन ऑर्गेनाइजर और इंडक्शन का कंसेप्ट था। एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स, उसके बाद आ जाइए आप प्लेसेंटा का जो वर्गीकरण है, क्योंकि आपके कोर्स में प्लेसेंटा के बारे में दिया हुआ है, रीजनरेशन की पूरी बात, और limb regeneration, regeneration limb regeneration define किया है कि अलग-अलग तरीके से आपको करना है। तो ये आपका लिम्ब रीजनरेशन के सारे टॉपिक्स पूरे के पूरे। और मेड, जो मेंढक का जो टेडपोल का मेटामॉर्फोसिस है, लाइक मेटामॉर्फोसिस द फ्रॉग, उसके बारे में, ये आपकी, अ, एंडोक्राइन कंट्रोल ऑफ ओव्यूलेशन, नीचे की तरफ आ जाएं, आपका implantation, parturition, lactation and mammals, ये पूरी की पूरी, अ, यूनिट हो जाती है आपकी एम्ब्रियोलॉजी की। फिर आते हैं प्लांट फिजियोलॉजी की जो यूनिट है, उसमें उस, उसको थोड़ी बात कर लेते हैं। प्लांट वाटर रिलेशन, ट्रांसपिरेशन, ये दोनों, ये दोनों चीज़ें हमारे लिए प्लांट वाटर रिलेशन होती है। वैसे तो वहाँ वाटर रिलेशन और ट्रांसपिरेशन लिखा है। फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, ग्रोथ, ग्रोथ शब्द अनडिफाइंड है। ग्रोथ में हमने दोनों चीज़ों को इंक्लूड किया कि ग्रोथ कैसे होनी है, और उसके अलावा ग्रोथ हार्मोन्स, यहाँ हार्मोन कहीं नहीं लिखा हुआ है लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। Mineral nutrition, plant movement, nitrogen and lipid metabolism. Nitrogen metabolism के असल में दो अर्थ होते हैं। एक अर्थ होता है कि आप अमीनो एसिड मेटाबॉलिज्म, जिसमें आप यूरिया साइकिल और जो उसके नाइट्रोजन वाले पार्ट का क्या होता है वो आप पढ़ें।
और नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म का दूसरा मतलब होता है कि आप ये जानें कि नाइट्रोजन साइकिल कैसे है और नाइट्रोजन फिक्सेशन कैसे है। हमने दोनों ही टॉपिक्स को इसके अंदर इंक्लूड किया हुआ है। तो जरा इस यूनिट को भी देख लें, प्लांट वाटर रिलेशन पूरा का पूरा, थोड़ा सा इंग्लिश मीडियम में इसको बनाया क्योंकि हमें ये ज़्यादा छोटा लगा और ज़्यादा सटीकता भर, भरा लगा था। कुछ टॉपिक्स ऐसे भी हैं इसमें जिनको जैसे स्टोमेटल ट्रांसपायरेशन ही बोला इसको, स्टोमेटा द्वारा होने वाला वाष्पोत्सर्जन को हमने अवॉइड किया जितना हो सका हमसे, क्योंकि चीज़ों को बहुत अच्छा बनाना था। ये आपका पूरा फोटोसिंथेसिस जितने सी भी लेवल पे आरपीएससी के लेवल पे प्रश्न आते हैं ये उसी लेवल पे है सारा का सारा। इसके बाद आपका basic regulation acid metabolism, respiration में तीन चार अलग अलग टॉपिक्स ऐड किए हैं। वैसे ये जो टॉपिक है ट्रिपल पी, ये डायरेक्टली आपके हिस्सा नहीं है रेस्पिरेशन का, लेकिन इसको आप एडिशनल तरीके से आप इसको समझ लें। फर्मेंटेशन भी डायरेक्टली हिस्सा नहीं है, लेकिन पार्ट ऑफ रेस्पिरेशन कहा जा सकता है इसको, ठीक है। उसके बाद आ जाइए कुछ ग्रोथ के बारे में। ग्रोथ में हमने बेसिक ग्रोथ के बारे में पूरी बात कर ली कि ग्रोथ कैसे है कैसे नहीं है। उसके अलावा हॉर्मोन्स के बारे में डिटेल में इनकी हिस्ट्री पूरी की पूरी ऐड की है हॉर्मोन्स की। यहाँ आपका मिनरल न्यूट्रिशन के बारे में, जिसमें कि सल्फर वगैरह ये सारा डिटेल दिया हुआ है। और स्पेशल सॉर्ट ऑफ न्यूट्रिशन जिसमें कि आपके इंसेक्टिवोरस प्लांट्स, प्लांट मूवमेंट्स, ये आपका जो मैंने आपसे कहा कि नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म के नाम पे हमने दोनों चीज़ों को ऐड किया है। ये आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन, लिपिड मेटाबॉलिज्म जो कि आपके कोर्स में दिया हुआ है, इसमें बीटा ऑक्सीडेशन को हमने मेनली लिया है। अगर आप इसकी पूरी टेबल देखोगे तो इंडेक्स इसका ऐसा है, प्लांट वाटर रिलेशन, और ये कुल मिलाकर 127 पेजेस की यूनिट, यूनिट है, पूरी की पूरी यूनिट। मेरे ख्याल से graduation level पे इतना तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा। हमें चीज़ों को छोड़ने की तरफ आप ध्यान ना दें, जितना हो सके ज़्यादा प्रिपेयर करें क्योंकि अभी समय है आपके पास। अगला आता है अपना अगला यूनिट है बायोस्टैट्स का, graduation level की लास्ट यूनिट, जिसमें mean, mode, median, standard deviation, tabular and graphical representation of the data table, histogram, piegram, bar, bar diagram and the line graph. ये चार तरह की चीज़ें, चार पांच तरह की चीज़ें हैं। इसको मैं सबसे पहले इसके कंटेंट पर चला जाऊं। जो कंटेंट है वो कुछ इस तरीके से, mean, mode, median, standard deviation, diagrammatic and the graphical representation of the data. जिसमें शुरुआत करेंगे अपन मीन, और ये यहाँ पर इसके काफ़ी सारे सवाल दिए हुए हैं। मोड, उसके बाद आ जाए यहाँ पर मीडियन, स्टैंडर्ड डेविएशन, आपका मानक या प्रणाव प्रमाप विचलन, उसके अलावा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, जो डायग्रामेटिक एंड ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, उसमें line diagram, simple bar diagram, multiple bar diagram, sub divided bar bar diagram, percentage bar diagram, इसमें ये सारी की सारी चीज़ें इंक्लूड की गई है ओवरऑल। ठीक है, तो ये आपका graduation level का पूरा का पूरा सिलेबस है।